नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। तो साथियों, चुनाव का बिगुल बज चुका है। पूर्वोत्तर के तीन राज्यों त्रिपुरा, मेघालय और nagaland के चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है। त्रिपुरा विधानसभा के लिए सोलह फरवरी को मतदान होगा, जबकि मेघालय और nagaland विधानसभा के लिए सत्ताईस फरवरी को वोट डाले जाएंगे। मतगणना सबकी एक साथ दो मार्च को होगी। बुधवार को मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने एक संवाददाता सम्मेलन में इसकी घोषणा की। इन चुनाव पर आज हम बात करेंगे असम के शहर गुवाहाटी में मौजूद हमारे साथी रिपोर्टर संदीपन तालुकदार से, जो पूरे पूर्वोत्तर की राजनीति पर गहरी निगाह रखते हैं। संदीपन के पास चलें, इससे पहले कुछ और ज़रूरी बातें कर ली जाएं। यहां आप यह भी नोट कर लीजिए कि लोकसभा में आम बजट पहली फरवरी को पेश होगा। चुनाव का इस बजट और इस बजट पर इन चुनाव का क्या असर पड़ेगा, क्या फर्क पड़ेगा, इसका भी विश्लेषण जरूरी है। देखना होगा कि प्रधानमंत्री मोदी जी जिसे रेवड़ी कहते हैं वो इन राज्यों के हिस्से में कितनी आती है। हालांकि हम सब जानते हैं कि लोक कल्याणकारी योजनाएं राज्य का दायित्व है और बुनियादी सुविधाएं हासिल करना भी जनता का अधिकार। कोई सरकार जनता को रेवड़ियां नहीं देती, जो देती है वो उसी के टैक्स का पैसा और हक होता है। हालांकि विपक्षी दलों और विपक्षी सरकारों को घेरने के लिए मोदी जी ने यह जुमला इजाद किया है। इसके अलावा यह भी ध्यान देने वाली बात है कि तीनों राज्यों में भाजपा सत्ता में शामिल है और इस बार भी उसने उत्तर भारत की तरह इन राज्यों में अपने हिंदुत्व और राम मंदिर आदि के मुद्दों पर चुनाव लड़ने का खुला संकेत दे दिया है। आपको याद है कि पिछले दिनों देश के गृह मंत्री अमित शाह विपक्ष को चुनौती देते हुए त्रिपुरा की धरती से राम मंदिर की तारीख का ऐलान कर चुके हैं। यह सब राजनीति भी हम समझेंगे। खैर, आपको बता दूं कि त्रिपुरा, मेघालय और nagaland तीनों राज्यों में विधानसभा की साठ साठ सीटें हैं। त्रिपुरा विधानसभा चुनाव के लिए अधिसूचना इक्कीस जनवरी को जारी हो गई और नामांकन की आखिरी तारीख है तीस जनवरी। नाम वापस लेने की आखिरी तारीख दो फरवरी है और फिर सोलह फरवरी को मतदान। त्रिपुरा में मतदाताओं की कुल संख्या अट्ठाईस लाख से कुछ ज्यादा है। जैसा कि हमने पहले एपिसोड में ही बताया कि वर्तमान में यहां भारतीय जनता पार्टी और Indigenous People's Front of Tripura यानी I P F T की गठबंधन सरकार है। पिछले एपिसोड में हमने दो हज़ार अठारह की सीटों का भी ब्यौरा दिया था, लेकिन इस समय त्रिपुरा राज्य विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या तिरपन है, जबकि सात सीटें खाली हैं।
इनमें भाजपा के तैंतीस, I P F T के चार, भारत की कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी यानी सी पी आई एम के पंद्रह और कांग्रेस का एक सदस्य शामिल है। भाजपा और I P F T ने इस बार साथ मिलकर लड़ने की घोषणा की है। हालांकि दो हज़ार अठारह में ये दोनों दल अलग अलग चुनाव लड़े थे, लेकिन चुनाव के बाद एक साथ आ गए थे। इस बार सी पी आई एम और कांग्रेस ने भी चुनावी गठबंधन की घोषणा की है। टी एम सी भी चुनाव में अपना भाग्य आजमाने जा रही है। दो हज़ार अठारह में चुनाव के बाद भाजपा ने I P F T के साथ राज्य में सरकार बनाई और बिप्लब कुमार देव राज्य के मुख्यमंत्री बने। बिप्लब देव को उत्तर भारत के दर्शक भी अच्छे से जानते होंगे, क्योंकि वे अपने अजीबोगरीब बयानों की वजह से हरदम विवादों में बने रहते हैं। पिछले साल मई महीने में भाजपा हाईकमान ने, जी हां, भाजपा में भी हाईकमान होता है, कुछ लोग सिर्फ कांग्रेस में हाईकमान का जिक्र करते हैं, तो BJP हाईकमान ने विप्लव देव को मुख्यमंत्री पद से हटाकर उनकी जगह माणिक साहू को राज्य की कमान सौंपी। अब चलते हैं अपने संवाददाता संदीपन के पास। जी संदीपन, आप गुवाहाटी में मौजूद हैं और पूरे पूर्वोत्तर की राजनीति को देख रहे हैं, तो हम तीनों राज्य त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड, इस पर बारी बारी से बात करेंगे।
जी। हम्म। ठीक है।
शुरुआत त्रिपुरा से करते हैं। त्रिपुरा में सबसे पहले चुनाव है क्योंकि वहां, तो आप इस चुनाव की क्या विशेषता देख रहे हैं?
हम्म।
क्या है वहां मुद्दे राजनीतिक दलों के, जनता के मुद्दे? भाजपा का पांच साल का शासन वहां कैसा रहा, क्या रिपोर्ट कार्ड है उसका?
हम्म। हम्म।
और इस दौरान क्योंकि एक मुख्यमंत्री भी बदला गया, तो आप इन चुनाव की क्या खासियत देख रहे हैं और क्या मुद्दे?
हम्म। आप देखिए, अभी जो त्रिपुरा में है, त्रिपुरा में सरकार BJP और उसके साथ I P F T है, Indigenous People Front of Tripura. आप अभी तो मानिक साहा है, आपने जैसे बोला विप्लव देव को, और विप्लव देव जी जाने जाते थे अजीबो गरीब स्टेट में, या हम हमारे सबके सामने है। और लगभग एक साल हुआ है और अभी मानिक साहा है। त्रिपुरा की अगर बात करें आप, तो त्रिपुरा में कुल मान लीजिए कि साठ सीटें हैं। <clears throat> पर अभी जो त्रिपुरा में इस बार एक नजर आ रहा है सामने, आपका ये प्रद्युत मानिक्य देववर्मा, जो त्रिपुरी इंडिजीनियस इंडिजीनियस त्रिपुरी लोगों का जो पार्टी, वो लोग कहते हैं कि टिपरा मोथा, तो <clears throat> उन लोगों का एक नया उभार हुआ है। अगर हम उसका पड़ताल करें, देखेंगे कि C A A citizenship amendment bill के दौरान जिस टाइप से पूरे देश में विद्रोह हुआ था, और खास तौर के North East में आ, शुरू से जिसका एक एक टाइप से कहिए कि अगुवाई हुआ था, पर ये प्रद्युत देव प्रद्युत प्रद्युत विक्रम माणिक्य देव वर्मा, तो इनका एक लीडरशिप उभरा है त्रिपुरा में। <clears throat> और पिछले दौरान हम लोग अगर देखें कि त्रिपुरा की जो म्यूनिसिपैलिटी, जगह जगह म्यूनिसिपैलिटी और पंचायत का इलेक्शन हुआ, वो लोग उधर भी माणिक्य का पार्टी अच्छा प्रदर्शन किया है। और त्रिपुरा में लोग कह रहे हैं कि एक थर्ड फ्रंट की तरफ एक उभार हो सकता है। और जैसे हम मैंने पर्सनली बात किया था <clears throat> तो उनके पार्टी के लोग कह रहे हैं, और तो खुद प्रद्युत विक्रम हमसे जब बात किए थे मेरे से पर्सनली, तो कह रहे थे कि आपका वो लोग एक दावेदारी इस बार रखते हैं त्रिपुरा में सरकार बनाने के उसमें। हाँ, तो, तो थर्ड फ्रंट के उभार की बातचीत वहाँ पर चल रही है। और उसके साथ साथ दो और शक्ति है, एक तो आपका कांग्रेस और दूसरा वामपंथी का सीपीएम का। और सीपीएम की वहाँ पर लंबे समय से सरकार थी त्रिपुरा की, BJP के आने से पहले दो हज़ार अठारह में भी सीपीएम की ही सरकार थी, मानिक सरकार, वहाँ के बहुत ही पॉपुलर मुख्यमंत्री रहे हैं। और सीपीएम भी इस बार अपने दावेदारी के साथ है। लेकिन अब इसमें देखने वाली ये बात है कि अभी तक किसी तरीके का कोई अलायंस की बातचीत हुई नहीं, सब लोग अपने अपने जगह पे है। कांग्रेस और सीपीएम के साथ भी शायद बातचीत चल रही हो और आ, बाकी
नहीं, हमें ये सुनने को ये मिला था, खबरों में आया मीडिया में कि सीपीएम और कांग्रेस ने गठबंधन करने का लगभग ऐलान किया है।
हाँ वहाँ तो चले आगे वो लोग बढ़ भी चुके हैं। लेकिन इनके साथ ये प्रद्युत विक्रम माणिक्य का जो पार्टी करने के क्लेम कर रहे हैं और उनका कोई उस टाइप का अनाउंसमेंट या अलायंस का हम लोग को अभी तक दिख नहीं रहा है। हालांकि वहाँ के पॉलिटिकल विशेषज्ञ जो है वो कह रहे हैं कि हो सकता है कि पोस्ट अलायंस भी कोई समझौता बने, क्योंकि तीनों फोर्स अभी स्ट्रांगली, मतलब बहुत स्ट्रांगली एंटी BJP एक पोजीशन में है। तो कुल ले दे के त्रिपुरा का अभी तक यही दिख रहा है कि एक नया पॉलिटिकल उभार है शक्ति का वहाँ के इंडिजिनस।
और अगर हम जनता के मुद्दों की बात करें, त्रिपुरा की जमीनी हालात की बात करें, कैसा रहा शासन, वहां के लोगों के मुद्दे क्या हैं, क्या मांगे हैं, समस्याएं क्या हैं, वो क्या है, मेन मुद्दा कौन सा बनने की तरफ जा रहा है त्रिपुरा में?
हाँ, त्रिपुरा में देखिए पूरे North East में, पूरे North East उत्तर पूर्व में इस समय आपका बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, बहुत बड़ा मुद्दा बन के उभरा है पिछले चार साल में एटलीस्ट। और आपका अगर पोस्ट कोविड जिस टाइप की सिचुएशन बना है, बेरोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा है। त्रिपुरा, आसाम, meghalaya बहुत बड़ा मुद्दा है, मणिपुर में भी। और वहाँ का <clears throat> उसके साथ साथ आपका त्रिपुरा में आप हम देख सकते हैं कि किस टाइप से क्लैशेस भी हुआ है, किस टाइप से आपका विरोध प्रदर्शन भी हुआ है, काफी लगातार त्रिपुरा में पिछले दौरान हुआ है। महंगाई, बेरोजगारी और ये सब मुद्दे को लेके, ये सब मुद्दा जब बैकग्राउंड में रहता है और लोगों का गुस्सा अलग अलग विषयों पर, अलग अलग मुद्दों पे वो सड़क पे दिख जाता है और वो त्रिपुरा में भी दिखा था। बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, जनता एकदम नाखुश है और उसके साथ आपका ये जो महंगाई का पूरा जो सिस्टम है तो उससे तो लोग बहुत नाखुश है। लेकिन वहां पर
तो ये मैं पूछूंगा कि महंगाई और बेरोजगारी एक पूरा राष्ट्रीय मुद्दा है, ये इस समय पूरे देश में मुद्दा है।
हाँ
अगर त्रिपुरा स्पेसिफिक बात की जाए तो त्रिपुरा का अब कुछ कुछ और मुद्दे भी हैं उसके अपने।
तो उसमें हाँ त्रिपुरा North East में मुकुल जी देखिए, North East में हर स्टेट पे अपना इंडिजीनियस और आइडेंटिटी politics का एक महत्व रहता है, हर स्टेट में। तो वहां पर भी आपका इसीलिए ये प्रद्युत मानिक की जो पार्टी है उसका उभार भी हुआ है कि वहां पर इंडिजीनियस आपका पार्टी के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट है वो भी है, वहाँ का वो इशू है, वो कॉन्ट्राडिक्शन अभी भी वहाँ पर है। और वो इशू आपका दिख रहा था सी ए ए के समय से, लगातार सी ए ए के समय से जिस टाइप से कह रहे थे कि इससे आप यहाँ के इंडिजीनियस ट्राइबल्स के आपका एग्जिस्टेंस और इसका आइडेंटिटी बहुत खतरे में आ सकता है, तो वो मुद्दा अभी भी है। और मानिक मानिक उसी इंडिजेनिटी के सवाल पे और रोजगारी और आपका महंगाई है उसको लेके आगे बढ़ रहे हैं।
तो संदीपन, क्योंकि हम अब त्रिपुरा में सबसे पहले चुनाव है, तो इससे आगे एपिसोड में हम इस पर और विस्तार से बात करेंगे, आपसे बात करेंगे और दूसरे एक्सपर्ट्स से बात करेंगे।
सी पी एम
अब हम थोड़ा सा मेघालय की बात कर लें और फिर आपके पास आते हैं। अब बात मेघालय की। मेघालय की भी साठ सदस्यीय विधानसभा के लिए सत्ताईस फरवरी को मतदान होगा और जैसा कि पहले भी बताया गया कि मतगणना दो मार्च को होगी। मेघालय में कुल मतदाताओं की संख्या इक्कीस लाख के करीब है। चुनाव आयोग के अनुसार मेघालय विधानसभा चुनाव के लिए अधिसूचना इकतीस जनवरी को जारी होगी। मेघालय की दो हज़ार अठारह की स्थिति का ब्यौरा हमने पिछले एपिसोड में दिया था। फिर बता देते हैं कि इस समय मेघालय में नेशनल पीपल्स पार्टी यानी एन पी पी की अगुवाई में United Democratic Party U D P, People's Democratic Front P D F, Bharatiya Janata Party यानी BJP तथा Hill State People's Democratic Party H S P D P की गठबंधन सरकार है और कोनराड संगमा मुख्यमंत्री हैं। अब इन चुनाव में गठबंधन की कवायद चल रही है। हालांकि अभी तक किसी भी राजनीतिक दल ने गठबंधन बनाकर चुनाव लड़ने की घोषणा नहीं की है।
साठ सदस्यीय मेघालय विधानसभा में वर्तमान में कुल बयालीस सदस्य हैं, जबकि अट्ठारह सीटें अभी रिक्त हैं। मेघालय के पिछले चुनाव में किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला था। कांग्रेस इक्कीस सीट पर जीत दर्ज कर सबसे बड़ी पार्टी बनी थी, लेकिन वह बहुमत से दूर रह गई और BJP ने कोनराड संगमा के नेतृत्व वाली एन पी पी के, जिसको उन्नीस सीटें मिली थी, उनके साथ मिलकर सरकार बना ली। इस बार के चुनाव में एन पी पी और भाजपा ने अलग अलग चुनाव लड़ने की घोषणा की है। मेघालय के चुनाव पर बात करेंगे फिर अपने साथी पत्रकार संदीपन से। तो संदीपन, ये त्रिपुरा के बाद मेघालय की हमने बात की, यहाँ के चुनाव के बारे में कुछ बताइए, क्योंकि खासतौर से जब मैं हिंदी में आपसे बात कर रहा हूं तो हिंदी पट्टी जो है पूरी उत्तर भारत, ये पूर्वोत्तर को लेके, North East को लेकर काफी तरह के पूर्वाग्रह, काफी तरह के भ्रम इन सब में रहती है।
हम्म
तो मेघालय के चुनाव की क्या विशेषता है, चुनाव में क्या है, वहां भी भाजपा सत्ता में शामिल है, तो क्या कुछ मुद्दे और समस्याएं आप देख रहे हैं मेघालय में?
हम्म मेघालय में बहुत ही इंटरेस्टिंग इलेक्शन इस बार होने जा रहा है, जहां तक मैं देख पा रहा हूँ। <clears throat> क्योंकि मेघालय में आप देखेंगे कि आप एन पी पी का कॉनराड संगमा की जो पार्टी है और BJP का सिर्फ दो एम एल ए है, उसके साथ वो सरकार में है। उसके साथ कांग्रेस सबसे हाईएस्ट माने सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी इक्कीस सीटों के साथ, फिर भी वो <laughs> कोई उसमें नहीं है नहीं।
जी, सत्ता से बाहर हो गए। जी
हाँ, लेकिन इस बार अभी अगर हम देखें इस समय, क्योंकि इलेक्शन बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, एक महीने, मुश्किल से एक महीने है, तो उसमें आपका एन पी पी कॉनराड संगमा और BJP का कोई अलायंस अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है।
जी बिल्कुल।
और कॉनराड संगमा के पार्टी कह रहे हैं कि अट्ठावन अट्ठावन सीटों पे शायद वो लोग लड़ेंगे। और उस उस मामले में अगर हम देखें कि मुकुल सांगमा इसके पहले जो मुख्यमंत्री थे वो टी एम सी से है। मुकुल सांगमा पहले एन सी पी में भी थे और उसके बाद टी एम सी में आए। मुकुल सांगमा का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रह सकता है, क्योंकि क्रिटिकल जो वोट होगा, क्रिटिकल नंबर्स होगा, वो एक इम्पोर्टेंस रहेगा। और मुकुल सांगमा जी का स्पेशली आपका जयंतिया हिल्स में भी उनका अच्छा खासा प्रेजेंस है और गारो हिल्स में भी है, लेकिन उसमें कितना सीट आता है मुकुल सांगमा को और उनके पार्टी को, टी एम सी को, वो डिपेंड करेगा। और वहाँ लोगों का कहना जो है कि कॉनराड सांगमा हो सकता है कि इलेक्शन के बाद मुकुल सांगमा के साथ भी मिल जाए, क्योंकि BJP से दो तीन चीजों में बहुत नाखुश है। एक जो ये आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड वाला मामला है ना, उसमें खासी जो खासी politics है उसमें कॉनराड संगमा और पूरा खासी लोगों का मेघालय के खासी गारो ये सब लोगों का, उन लोगों का कोई बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेंस नहीं है, उनसे थोड़ा सा नाराजगी है यूनिफॉर्म सिविल कोड ये सब को लेके। तो कॉनराड संगमा जहाँ तक दिखने में आ रहा था कि बहुत ज़्यादा खुश तो नहीं लग रहा है BJP से, क्योंकि वो आसाम और मेघालय के साथ आ, कुछ दिन पहले, कुछ महीनों पहले, एक डेढ़ डेढ़ दो महीने पहले जो हुआ था बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट, उसमें भी आ, <clears throat> देखने को मिला था कि आसाम के जो आपका BJP के मिनिस्टर्स है वो जाके कह रहे थे कि जो मुकरो बोल के जिस जगह पे हुआ था विवादित गांव था, तो उसमें कह रहे थे कि ये आसाम का है। और वहाँ से कॉनराड संगमा का जो फर्स्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस था वो कह रहे थे कि ये तो मुकरो तो वेस्ट जयंतिया हिल्स का अंदर का एक गांव है, रेवेन्यू विलेज है, तो इसमें कोई कॉन्ट्राडिक्शन या कोई डिस्प्यूट नहीं है। तो इस टाइप का चीजें तो दिख रहा था। और उसके बाद एन पी पी का भी एक आध लीडर BJP में चला गया, तो काफी खुश नजर तो नहीं आ रहा है, लेकिन अभी तक किसी टाइप का कोई अलायंस इस टाइप का नहीं कहने को मिल रहा है। लेकिन एक चीज है जो मुकुल संगमा के समय में था और कॉनराड संगमा के समय में एक डिफरेंस मिलता है। मुकुल संगमा जी थोड़ा सा हार्ड हैंडेड टाइप का था, के एस यू का खासी स्टूडेंट यूनियन काफी डोमिनेंट फोर्स है पूरे मेघालय की politics में, तो उन लोगों के लोगों को जेल में भेजना ये सब, तो कॉनराड संगमा सबके साथ एक बैलेंस टाइप का मेंटेन करते हुए हमको नजर आ रहे हैं पिछले पांच सालों में। तो अभी इस टाइप का नाखुशी किस टाइप आ, क्या इक्वेशन लेके आया ये हमको नहीं मालूम, लेकिन मेघालय का politics अभी भी बेरोजगारी और आ, बाकी इश्यूज के साथ ये इश्यूज में आ, वहाँ का लोकल चीजें जो डोमिनेंट है ये ज्यादा इम्पोर्टेंट होगा शायद, ऐसा नजर आ रहा है।
बहुत खास, बहुत इंपॉर्टेंट बातें आपने हमें बताई और उसके साथ ही राजनीति कैसी है और मुद्दे भी क्या हैं वो एक साथ आपने हमें बता दिए। संदीपन, अब हम थोड़ा सा दर्शकों को nagaland की ओर ले जाएंगे, उनसे nagaland की बात के बारे में बताते हुए, और फिर आपके पास लौटते हैं nagaland के बारे में जानने के लिए।
हम्म।
त्रिपुरा और मेघालय के बाद अब चलते हैं nagaland की ओर। nagaland विधानसभा का कार्यकाल बारह मार्च को समाप्त हो रहा है। nagaland में भी साठ सदस्यीय विधानसभा है और यहाँ भी सत्ताईस फरवरी को वोट डाले जाएंगे। मतगणना तीनों राज्यों की, जैसा कि बताया कि एक साथ दो मार्च को होगी। nagaland में भी भाजपा सत्ता में भागीदार है। nagaland में एन डी पी एफ यानी नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी और भाजपा की मिलीजुली सरकार है। हालांकि दो हज़ार अठारह में साठ सदस्यीय विधानसभा में सबसे ज़्यादा सीटें एन पी एफ को मिली थीं, लेकिन सरकार बनी एन डी पी एफ और BJP की, और अब यहाँ संख्या गणित भी बदल गया है। संदीपन, आपने बहुत तरीके से त्रिपुरा और मेघालय इनकी राजनीति को डिकोड किया, जनता के मुद्दे बताए। अब एक और राज्य आता है हमारा पूर्वोत्तर का, nagaland. यहाँ भी मेघालय के साथ चुनाव होने हैं, तो nagaland के चुनाव के बारे में कुछ संक्षेप में बताइए।
तो nagaland में भी सबको पता है कि N D P F, National Democratic Progressive Force और BJP का सरकार है। तो अभी इन दोनों पार्टी के बीच में कोई क्लैश या इस टाइप का मतभेद हमको नजर नहीं आ रहा है। हालांकि nagaland थोड़ा सा चर्चा में इस टाइम बहुत ज़्यादा तो नहीं दिख रहा है North East में, या तो यहाँ तो अखबारों में या मीडिया में बहुत ज़्यादा नहीं दिखता है। आ, लेकिन इस समय मुकुल जी एक बात बताए कि North East के स्टेट्स में भी जो इंटर स्टेट बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट ये सब थोड़ा सा फिर से नया तरीके से थोड़ा छुटपुट हादसों से उभर के आ रहा है, क्योंकि आसाम और nagaland के साथ भी काफ़ी बड़ा, काफ़ी लंबे समय से आपका बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट रहा है दोनों राज्यों के बीच में। तो nagaland में BJP का अगर हम लोग देखेंगे तो आ, आ, इससे पहले जो था उस समय भी आ, वहाँ का हिल्स और आ, जो प्लेन्स का जो politics है, हिल्स में ट्राइबल्स और प्लेन्स में बेसिकली आपका हिंदू मेजोरिटी जो मणिपुरी पॉपुलेशन है, उनको लेके थोड़ा सा जो politics था, इससे पहले इबोबी सिंह का अगेंस्ट में जो एलिगेशन था उसको BJP कैपिटलाइज करने में थोड़ा आ, वो हुए थे, सक्सेस हुए थे। और दो हज़ार अठारह में उन लोगों ने उसको लेके ही और फिर आ, बाकी इश्यूज को लेके भी, जैसे महंगाई वगैरह ये सब को लेके दो हज़ार अठारह में तो ये आ, सरकार तो बना लिए थे, लेकिन अभी जो आपका हिल्स और प्लेन्स, तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसमें हमको नहीं लग रहा है कि आपका हिल्स वाले जो पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा खुश हो गए, या क्या उन लोगों को जिस टाइप जिस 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 किस्म का वो लोग फैसिलिटीज या डिमांड्स रख रहे थे वो सब सारा फुलफिल हो गया, ऐसा तो नजर नहीं आ रहा है। तो हमको बहुत ज़्यादा दिख नहीं रहा है कि एकदम लोग खुश है nagaland में। बाकी इश्यूज आपका बेरोजगारी, महंगाई ये सब तो रहेगा ही, लेकिन ये एक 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 मेजर इशू अभी भी हमको लग रहा है कि nagaland में भी डोमिनेट करेगा। और आ, उसमें एक और है, है कि नागा पीस अकॉर्ड जो बहुत हाइप किए थे, तो उसमें भी कुछ कुछ लोग तो एकदम नाखुश थे, बहुत सारे सेक्शंस वहां पर nagaland में भी इतना खुश नहीं थे।
जी।
तो अभी उसको लेके दोबारा चर्चे में थोड़ा बहुत तो आना शुरू हुआ, इलेक्शन भी आ रहे हैं, हालांकि बहुत ज्यादा सामने इस समय कि nagaland में क्या होगा या किस टाइप का डायनामिक्स या इक्वेशन बन रहा है ये नजर बहुत साफ तरीके से आ नहीं रहा है। लेकिन ये
चलिए संदीपन, आप निगाह रखिए और उसे खंगालिए और आ, इन तीनों चुनाव पर, बड़े महत्वपूर्ण चुनाव हैं ये, आ, आपसे फिर बार बार बात होगी, आपके पास हम आएंगे आ, इन चुनाव के बारे में और जानकारी लेने के लिए, और अपने खास तौर से इसलिए बहुत ज़रूरी है आपके पास आना क्योंकि आप वहाँ के रहने वाले हैं, लंबे समय से आप पूरी राजनीति पर निगाह रखें और उत्तर भारत जो एक वो है उसको इन राज्यों के बारे में जानना चाहिए, समझना चाहिए, इसलिए हम इस पर बहुत गहराई से बात कर रहे हैं।
आगे के एपिसोड्स में आपसे फिर जुड़ेंगे। शुक्रिया।
जी, thank you, धन्यवाद।
तो दोस्तों, नया साल शुरू होते ही चुनावी रण भी शुरू हो चुका है। अब इसमें क्या क्या रंग देखने को मिलते हैं, आगे के एपिसोड्स में हम और विस्तार से चर्चा करेंगे। आपको यह भी बता दें कि पूर्वोत्तर के चौथे राज्य मिजोरम के चुनाव भी इसी साल होने हैं। उसकी विधानसभा का कार्यकाल नवंबर तक है। तो इस तरह हमारा चुनाव चक्र जारी रहेगा। इसी तरह हमारे साथ बने रहिए, हमारी पत्रकारिता को सहयोग और समर्थन दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, साथ बने रहिए। शुक्रिया।